Hello guys, welcome to all of you in learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Syllogs का पार्ट थ्री। इससे पहले मैंने पार्ट वन और पार्ट टू पढ़ाया था, जिसमें हम लोगों ने बिल्कुल बेसिक बातें क्लियर की थी और कॉन्सेप्ट सीखा था किसका, सम का, नो का, ऑल का और सम not का। ठीक है, हमने इसका इसको ड्रॉ करना सीख लिया था, इसका डायग्राम बनाना सीख लिया था और कंक्लूजन से चेक करना सीख लिया था। ठीक है, इतना कॉन्सेप्ट मुझे उम्मीद है कि आप लोग का क्लियर हो चुका होगा। ठीक है, अगर आप लोगों ने अभी तक ये वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा। आज हम Either or का कॉन्सेप्ट सीखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ ऑप्शन की, ठीक है, ऑप्शन की बात करूँ तो पांच ऑप्शन दिए रहते हैं एग्जाम में। ठीक है, पांच ऑप्शन दिए रहेंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन क्या रहता है, पहला सही रहेगा कंक्लूजन, दूसरा गलत रहेगा। ठीक है, दूसरा ऑप्शन पहला गलत रहेगा, दूसरा सही रहेगा। ठीक है, तीसरा ऑप्शन Either or का रहता है। ठीक है, Either वन और टू। ठीक है, चौथा क्या रहता है, Neither nor का रहता है, मतलब बोथ are wrong. ठीक है, पांचवा ऑप्शन क्या रहता है, बोथ कंक्लूजन फॉलो। ठीक है, दोनों क्या रहता है, सही रहता है। ये तो बन जाएगा कि हमने कंक्लूजन चेक किया, पहला सही होगा तो हम इस ऑप्शन को टिक कर देंगे। ठीक है, दूसरा सही होगा तो हम इस ऑप्शन को टिक कर देंगे, दोनों सही होगा तो हम इस ऑप्शन को टिक कर देंगे। अब बात फंसती है इसमें, है ना, ये भी गलत होना चाहिए, ये भी गलत होना चाहिए। मैंने इनइक्वालिटी में आप लोग को ये पढ़ाया था, तो अब इसमें हम Syllogs में कैसे चेक करते हैं, तो आज हम इसका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर कर लेंगे। ठीक है, तो चलते हैं हम अपने Either or के कॉन्सेप्ट की तरफ। ठीक है, आप ये स्लाइड देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ Either or के लिए सबसे पहला क्या होना चाहिए, both conclusion must be wrong. क्या होना चाहिए, दोनों कंक्लूजन क्या हो जाना चाहिए, गलत हो जाना चाहिए। ठीक है, मैंने देख लिया दोनों कंक्लूजन गलत है। अब दूसरी कंडीशन क्या बोलती है, character must be same in the conclusion. अब कैरेक्टर क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, मतलब ए बी लिखा है तो ए बी होना चाहिए। ठीक है, तीसरी कंडीशन की अगर बात करूँ तो तीसरी कंडीशन क्या बोल रही है, the pair, pair कौन कौन सा है, नो का और सम का और सम not का और ऑल का। ठीक है, तो हमेशा आप इस बात को ध्यान रखना है कि जब भी Either or बनेगा, नो और सम में बनेगा और सम not और ऑल में बनेगा। ठीक है, of negative and positive conclusion must be wrong, मतलब इन दोनों का जो पेयर बनेगा, एक निगेटिव है एक पॉजिटिव है, एक निगेटिव है एक पॉजिटिव है। ठीक है, इन दोनों का जो पेयर बनेगा हमेशा वो क्या होना चाहिए, गलत होना चाहिए, तभी Either or फॉलो करेगा, ठीक है। अब हमेशा आप ध्यान रखना नो और सम में ही Either or चलेगा और सम not और ऑल में ही, ठीक है। इसके अलावा किसी में भी Either or नहीं चलता है। कई जगह आप लोगों को ऐसा लिखा दिख जाएगा कि सम और सम not में भी Either or चलता है, पर वो बिल्कुल गलत होता है, ठीक है। अगर आप सम और सम not में Either or चला देंगे तो वो आंसर गलत आ जाता है, ठीक है। कभी भी ये सही नहीं माना जाता है, ठीक है। सम और सम not में कभी भी Either or नहीं चलता है, ठीक है। नो और सम में चलता है, सम not और ऑल में चलता है, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। हम हमेशा Either or चेक करेंगे तो नो रहेगा तो हम सम को ढूंढेंगे, सम रहेगा तो नो को ढूंढेंगे, ठीक है। सम not रहेगा तो ऑल को ढूंढेंगे और ऑल रहेगा तो सम not को, ठीक है। इन दोनों पेयर में ही Either or चलेगा, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। अब क्या बोला मैंने, पहला दोनों कंक्लूजन गलत हो जाना चाहिए, करेक्टर सेम होने चाहिए। उसके बाद हम पेयर देखेंगे, पेयर है तो दो, वो दोनों पेयर क्या आने चाहिए हमारे, गलत आने चाहिए, ठीक है। इससे इतनी बात पता चल गई। अब एक बात आप लोगों को और क्या ध्यान रखनी है, जब भी नो और सम की मैं बात करूँगी इसमें करेक्टर क्या हो सकते हैं, बदल सकते हैं, इंटरचेंज हो सकते हैं। जैसे नो ए is B लिखा है और सम बी आर ए, अगर ये दोनों गलत है, करेक्टर सेम है तो ये क्या रहेगा, और नो और सम का पेयर है मतलब ये क्या करेगा, Either or को फॉलो करेगा, ठीक है। ए और बी लिखा हुआ है और बी और ए लिखा हुआ है, मतलब इसमें क्या है, करेक्टर इंटरचेंज हो सकते हैं, ठीक है। ए बी बी ए चलेगा, ए बी और ए बी भी चलेगा, ठीक है। दोनों क्या होंगे, नो और सम में करेक्टर क्या हो सकता है, इंटरचेंज हो सकता है, लेकिन सम not और ऑल में करेक्टर इंटरचेंज नहीं होता है, ठीक है। सम not और ऑल में कभी भी इंटरचेंज नहीं होता है। मान लो लिखा हुआ है ऑल ए आर बी और some A are not B, इसमें क्या रहेगा, मान लो दोनों कंक्लूजन क्या आ गए, गलत आ गए। मैंने देखा करेक्टर क्या है, सेम है, और सम और सम not और ऑल है, मतलब Either or क्या करेगा, फॉलो करेगा। पर अगर यही क्या हो जाएगा, सम not और ऑल में मान लो किसी में भी एक कंक्लूजन में करेक्टर बदल दिए गए तो यहाँ पे Either or फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। हमने क्या सीखा, नो और सम में Either or फॉलो कब करेगा, जब करेक्टर सेम रहेंगे तो भी और इंटरचेंज हो जाएंगे तो भी, लेकिन सम not और ऑल में कभी भी करेक्टर इंटरचेंज नहीं चलता है, ठीक है। इतनी बातें बस ध्यान रखनी, इतनी बातें अगर हम लोगों ने ध्यान रख के चली तो क्या होगा, हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। क्या क्या, दोनों कंक्लूजन गलत होने चाहिए, करेक्टर सेम होने चाहिए, पेयर जो बनेगा हमेशा नो और सम का बनेगा, सम not और ऑल का बनेगा, ठीक है। ये तीन बातें हुई। और क्या रहेगा, ये दोनों कंक्लूजन गलत आ जाएंगे, ठीक है। तीन बातें हुई। अब क्या रहेगा, इसमें करेक्टर इंटरचेंज हो सकता है, इसमें करेक्टर इंटरचेंज नहीं हो सकता। सिर्फ ये चार बातें हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। अब चलती हूँ मैं अपने स्टेटमेंट की तरफ, ठीक है, उससे हम और ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे। स्टेटमेंट ये रहा, क्या लिखा हुआ है, सम ए आर बी। मैंने डायग्राम ड्रॉ कर लिया, क्या लिखा है, सम ए आर B, ठीक है। फिर बोल रहा है सम बी आर सी, मैंने लिख लिया सम बी आर सी। फिर बोल रहा है no C is D, no C is D, ठीक है। ये डायग्राम बन गया। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूजन की तरफ। तो कंक्लूजन फर्स्ट ये रहा, क्या लिखा है, सम ए आर डी। क्या सम ए आर डी है? ये पहला कंक्लूजन आ गया, ये दूसरा कंक्लूजन आ गया, ठीक है। सम में पूछ रहा है ए और डी का, सम ए आर डी है नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। फिर क्या बोल रहा है, no A is D, no पूछ रहा है ए और डी का, ए और डी में डायरेक्ट लाइन दिख रही है नो की, नहीं, मतलब ये भी क्या आ गया, गलत आ गया। अब मैंने देखा दोनों जब कंक्लूजन गलत आ गए तो मेरा दिमाग क्या चलेगा, या तो Either or होगा या तो Neither nor होगा, या तो थर्ड ऑप्शन या तो फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, दोनों गलत आए तो सबसे पहले Either or चेक करूँगी, अगर Either or फॉलो कर रहा है तो थर्ड ऑप्शन, अगर Either or फॉलो नहीं करेगा तो फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। अब मैंने देखा दोनों गलत है, करेक्टर क्या है, सेम है, सम और नो का पेयर है, मतलब ये क्या करेगा, Either or को फॉलो करेगा, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे दूसरे स्टेटमेंट की तरफ, ठीक है, सॉरी दूसरे कंक्लूजन की तरफ। दूसरा कंक्लूजन ये रहा, क्या लिखा हुआ है, नो बी is D. फिर मैंने इसे ड्रॉ कर लिया, ए बी सी था और ये क्या था, डी था, ठीक है। अब मैंने बोला no B is D, no D की लाइन दिख रही बी और डी में नहीं, मतलब पहला क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पे लिख लेते हैं हम नो, किसका किसका पूछा है, नो बी और डी का, बी और डी है नहीं, गलत हो गया। दूसरा क्या पूछा है, सम डी और बी का, ठीक है। सम डी और बी है क्या, सम और डी और बी दिख रहा है आप लोगों को, नहीं, मतलब ये भी क्या हो गया, गलत। फिर मैं देखूंगी दोनों कंक्लूजन गलत है, करेक्टर क्या है, सेम है, नो और सम का पेयर बन रहा है। अब यहाँ पे करेक्टर क्या हो जा रहे हैं, इंटरचेंज, तो नो और सम में इंटरचेंज चलता है, ठीक है, क्योंकि दोनों तरफ से रिलेशन होते हैं, इसलिए क्या होता है, नो और सम में इंटरचेंज चलता है, मतलब ये क्या हो गया, बिल्कुल Either or को फॉलो कर रहा है, ठीक है। ये दो कंक्लूजन समझ में आए, मुझे उम्मीद है कि इतना आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। हम बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं, एक एक करके मैं आप लोग को पार्ट पढ़ा रही हूँ, ठीक है। पहला हम लोगों ने बिल्कुल बेसिक किया नो और सम का, ठीक है। उसके बाद ऑल सम not वगैरह पढ़ा हम लोगों ने, ठीक है। उसके बाद ये पढ़ रहे हैं हम Either or का, ठीक है। उसके बाद पॉसिबिलिटी, फिर निगेटिव पॉसिबिलिटी, एक एक करके चलेंगे बिल्कुल आराम से, कोई हड़बड़ी नहीं है, ठीक है। इतना समझ में आया, ये भी क्या हो गया, सही, Either or को फॉलो कर रहा है। अब हम चलते तीसरा कंक्लूजन ये रहा, क्या बोल रहा है, नो सी is B. ये डायग्राम था हमारा ए बी सी का और ये था डी, ठीक है। क्या बोल रहा है अब इसमें, नो सी is B, ठीक है। दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, आप देख सकते हैं सम का सी और बी के साथ, ठीक है। अब कुछ होशियार बच्चे क्या करते हैं, देखा करेक्टर सेम दिख रहा है, नो और सम दिख रहा है, मतलब Either or क्या करेगा, फॉलो करेगा, बट ऐसा नहीं होगा, ठीक है। हमें क्या करना है, सबसे पहला हमारा होना चाहिए दोनों गलत आएगा, उसके बाद ही तो हम डिसाइड कर पाएंगे कि Either or फॉलो करेगा भी कि नहीं करेगा, ठीक है।
तो अब क्या करूँगी मैं, सबसे पहले चेक कर लेती हूँ, नो सी is B दिख रहा है क्या, नो की लाइन दिख रही सी और बी में, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। अब सम सी और बी लिखा हुआ है तो सम सी और बी है, बिल्कुल है, मतलब ये क्या हो गया, सही हो गया। तो अब इसमें Either or की कंडीशन बनी क्या, नहीं बनी। क्यों नहीं बनी, क्योंकि एक तो सही आ चुका है और Either or के लिए दोनों गलत चाहिए होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें यही चेक करना है कि दोनों गलत हैं क्या, उसके बाद ही Either or की पॉसिबिलिटी बनती है, ठीक है, नहीं तो Either or नहीं बनेगा, ठीक है, तभी Either or हो सकता है। तो मैंने देख लिया एक सही आ गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, only second conclusion is follows, ठीक है, इसका आंसर क्या आ जाएगा, सेकेंड। अब चलते हैं हम अपने चौथे कंक्लूजन की तरफ। चौथा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, सम not बोल रहा है। सम not किस में बोला है, सम not बोला है ए और डी में, और इसका दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, सम ए आर डी, ठीक है। अब मैंने ये डायग्राम बना लिया, ठीक है, ये स्टेटमेंट था मेरा। अब मैंने देखा some A are not D, A का डी के साथ निगेटिव रिलेशन है, नहीं है। ए के साथ कोई ऐसा बंदा जुड़ा है जो डी के साथ निगेटिव रिलेशन रखता हो, बिल्कुल नहीं। बी जुड़ा है पर बी का डी के साथ है क्या, नहीं है, मतलब ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब सम ए आर डी दिख रहा है, सम ए आर डी नहीं है, मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। अब दिमाग कहाँ दौड़ेगा मेरा कि Either or क्या फॉलो करेगा। मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत हैं, करेक्टर क्या है, सेम है, यहाँ तक की तो सही बात हुई। अब सम not और सम सम लिख गया, मैंने बोला कि नो और सम में चलेगा और सम not और ऑल में चलेगा, ठीक है। यहाँ पे सम not और सम दिख रहा है तो इसमें चलेगा क्या, नहीं, इसमें कभी भी नहीं चलेगा, ठीक है। बहुत जगह आप लोगों को लिखा हुआ दिखेगा कि इसमें Either or चलता है, बट इसमें Either or कभी नहीं चलता है, ठीक है। Either or सिर्फ नो और सम और सम not और ऑल में ही चलेगा। तो ये कर क्या हो जाएगा हमारा, Either or को फॉलो नहीं करेगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, neither first follow nor second follow, मतलब बोथ कंक्लूजन are wrong, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, Neither nor, ठीक है। चलते हैं अब हमारे अगले कंक्लूजन की तरफ। ये रहा, क्या लिखा हुआ है, some A are not B, ठीक है, some A are not B लिखा हुआ है, ये मैंने ड्रॉ कर लिया। अब कंक्लूजन बोल रहा है हमारा पहला, some A are not B, some A B not, ठीक है। और क्या बोल रहा है दूसरा, क्या बोल रहा है, some some A are not B और some B are not A, ठीक है, सम बी आर ए बोल रहा है, ठीक है। क्या बोल रहा है conclusion, some A are not B और सम बी आर ए। अब सम ए और बी में हम चेक करेंगे, सम not some not दिख रहा है क्या इसमें, कुछ भी ऐसा निगेटिव रिलेशन ए बी का दिख रहा है, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। सम बी आर ए ए है क्या, बिल्कुल है, सम बी आर ए, मतलब ये क्या हो गया, सही हो गया। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, पहला गलत दूसरा सही, मतलब only second conclusion is follow, मतलब option number two is correct, ठीक है। आई बात समझ में। अब चलते हैं हम हमारे अगले कंक्लूजन की तरफ। ये रहा, क्या लिखा है, some B are not A, some not का बी और ए लिखा हुआ है, ठीक है, पहला कंक्लूजन। दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, all B are A, all का लिखा हुआ है बी और ए में, ठीक है। ये था हमारा स्टेटमेंट।
ये था हमारा स्टेटमेंट। अब मैंने देखा सम not be और ए में, नहीं ए और बी का निगेटिव रिलेशन है, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत। ए और बी, ऑल ए क्या बी है, नहीं, सम ए आर बी है, ऑल है क्या, नहीं है, मतलब ये भी क्या हो गया, गलत। अब मैंने देखा कि दोनों कंक्लूजन गलत हैं, करेक्टर क्या है, सेम है, सम not और ऑल है, मतलब इसका Either or चलेगा। और कब चलेगा, जब करेक्टर क्या हो, इंटरचेंज ना हो, मतलब बी ए और बी ए दिख रहा है, मतलब ये क्या करेगा, Either or की कंडीशन को डेफिनेटली फॉलो करेगा। ठीक है, क्या होना चाहिए Either or के लिए, दोनों गलत हो, करेक्टर सेम हो, नो और सम में इंटरचेंज चलेगा, सम not और ऑल में इंटरचेंज नहीं चलता है करेक्टर का। ठीक है, और नो और सम है, सम not और ऑल है, मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत हैं, करेक्टर सेम है, इंटरचेंज नहीं है, सम not और ऑल है, मतलब ये क्या करेगा, डेफिनेटली Either or को फॉलो करेगा। ठीक है, इतनी बातें आई समझ में। अब चलते हैं हम अपने अगले कंक्लूजन की तरफ। ये रहा, क्या लिखा हुआ है, सम not लिखा है किसमें, बी और ए में। ठीक है, एक मिनट, ये लिखा है सम not, किसमें किसमें लिखा है, बी और ए में। और दूसरा कंक्लूजन क्या बोल रहा है, ऑल लिखा है ए और बी में। ठीक है, अब मैंने बना लिया ये, ठीक है, डायग्राम अपना स्टेटमेंट का। अभी क्या बोल रहा है ये, हमें क्या चेक करना है, सम not be और ए में, बी और ए का निगेटिव रिलेशन है, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। ऑल ए आर बी है, नहीं, सम ए आर बी है, ऑल है क्या, नहीं, मतलब ये भी क्या हो गया, गलत। अब मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत हैं, सम not और ऑल है और करेक्टर भी ए बी ए बी है, बट इसमें क्या दिख रहा है, दोनों ए और बी और बी और ए, करेक्टर क्या हो गया, इंटरचेंज हो गया, एक में बी ए है और एक में ए बी है, तो सम not और ऑल में करेक्टर इंटरचेंज नहीं चलता है, तो Either or चलेगा क्या, बिल्कुल नहीं चलेगा, तो ऑप्शन नंबर चार आ जाएगा। ठीक है, Neither nor फॉलो करेगा इसको, Either or फॉलो नहीं करेगा। ठीक है, अगर यही क्या था, इससे पहले वाले कंक्लूजन में क्या था हमारा, सम not था और ये ए बी था, तो इसमें Either or फॉलो करेगा, पर जैसे ही मैं क्या करूँगी, करेक्टर को बदल दूंगी, बी और ए लिख दूंगी, तो Either or इसको फॉलो नहीं करेगा। ठीक है, इतनी बातें आ गई समझ में। हम लोगों ने सीख लिया कि Either or की कैसी कैसी कंडीशंस बन सकती हैं। ठीक है, तो सिर्फ क्या ध्यान रखना है, दोनों कंक्लूजन गलत हो, फिर करेक्टर क्या हो, सेम हो, नो और सम हो, और सम not और ऑल हो। ठीक है, इन दोनों का पेयर और इन दोनों का पेयर चलेगा। ठीक है, कंक्लूजन क्या हो, गलत हो, करेक्टर क्या हो, सेम हो, नो और सम हो, सम not और ऑल हो। ठीक है, अब नो और सम में करेक्टर इंटरचेंज चल जाएगा, सम not और ऑल में करेक्टर इंटरचेंज नहीं चलेगा। सिर्फ चार बातें ही ध्यान रखनी, इस इन चार बातों का अगर हमने ध्यान रख लिया तो आप देख सकते हैं कि हमने Either or का अच्छे से समझ लिया। ठीक है, अब चलते हैं एक दूसरे स्टेटमेंट की तरफ। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट ये रहा, क्या लिखा है, ऑल एप्पल are banana.
ऑल एप्पल क्या है, बनाना है, मैंने बना लिया। ऑल एप्पल क्या है, बनाना है। अब क्या बोल रहा है, ऑल कैरेट क्या है, बनाना है, मैंने बना लिया, ठीक है। ऑल कैरेट क्या आ गए, बनाना आ गए, ये भी ठीक है। अभी ए और सी का कोई तालमेल नहीं बताया हमें, ठीक है। ए और सी का कोई भी रिलेशन नहीं पता। ए से एप्पल, सी से कैरेट, ठीक है। मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख लिया, जब भी एग्जाम में आएगा हम पूरा नहीं लिखेंगे। जैसे ए क्लास में हमने सन और स्टार पढ़ा था, तो इसमें क्या करेंगे, हम पूरा लिखेंगे। एस एस से दो आ रहा है तो हमें कन्फ्यूज़न हो सकती है, इसलिए हम क्या करेंगे, पूरा लिखेंगे। पर अगर अलग अलग हैं लेटर उनके तो हम क्या करेंगे, ए बी सी ऐसे काम चला लेंगे, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, सम बनाना और पपाया। अब ये सम बनाना, ये रहा बनाना, इससे सम बना दिया मैंने क्या, पपाया का, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, नो पपाया is lemon, मतलब कोई भी पपाया क्या है, लेमन नहीं है, ठीक है। नो पपाया, नो की लाइन खींच दी मैंने पी और एल में, पपाया और लेमन में, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे कंक्लूज़न की तरफ। कंक्लूज़न ये रहा, क्या लिखा हुआ है, पहला कंक्लूज़न बोल रहा है some banana are not apple, कोई भी बनाना क्या है, एप्पल नहीं है। पहला कंक्लूज़न बोल रहा है सम not का किसमें बोल रहा है, बनाना और एप्पल में, ठीक है। दूसरा कंक्लूज़न क्या बोल रहा है, ऑल का बनाना और एप्पल में, ठीक है। सम not B और ए में हम चेक करते हैं, सम बनाना और not Apple है क्या निगेटिव रिलेशन बी और ए का, नहीं, मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। अब ऑल बनाना are Apple है क्या, ऑल बनाना are Apple है क्या, बिल्कुल नहीं है। सम बनाना are Apple है, बनाना का कुछ हिस्सा क्या है, एप्पल है, लेकिन पूरा बनाना एप्पल है क्या, नहीं। ऑल एप्पल are बनाना बोलता जब तो बिल्कुल सही हो जाता। अभी क्या बोल रहा है, ऑल बनाना are Apple, ठीक है। तो ऑल बनाना are Apple है क्या, नहीं, आप देख सकते हैं स्टेटमेंट में, ठीक है, जो हमने ड्रॉ किया है उसे ऑल बनाना एप्पल है क्या, बिल्कुल नहीं है, ठीक है। बी से ए जाना है हमें, है ना, तो ऑल बनाना एप्पल दिख रहा है, नहीं दिख रहा, मतलब दोनों कंक्लूजन गलत आ गए। फिर मैंने देखा सम not और ऑल है, मतलब इसका पेयर बन रहा है, ठीक है। करेक्टर क्या है, सेम है और इंटरचेंज भी नहीं है, मतलब ये क्या है, Either or को डेफिनेटली फॉलो कर रहा है, तो इसका आंसर क्या जाएगा, Either or, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे कंक्लूजन की तरफ। ये क्या लिखा हुआ है statement, A B C P L, ठीक है। ये बी था, ये सी था, ये ए था, ये पी था और ये क्या था, एल था, ठीक है, ऐसे ही था ना बिल्कुल। अब क्या करते हैं, हम चलते हैं दूसरा कंक्लूजन की तरफ। क्या बोल रहा है पहला, सम बनाना और not lemon, lemon, some not का पूछ रहा है बनाना और लेमन में, ठीक है। दूसरा क्या पूछ रहा है, All banana are, all का पूछ रहा है बनाना और लेमन पे, ठीक है। Some not banana lemon follow करेगा, सम not कहाँ, बनाना ये रहा, लेमन ये रहा, मैं जाऊंगी सम से बनाना से लेमन की तरफ। बनाना से लेमन का डायरेक्ट है क्या निगेटिव रिलेशन? नहीं है। अब मैं देखूंगी बनाना के साथ कोई ऐसा जुड़ा है बंदा जो क्या है एल से निगेटिव रिलेशन रखता है, बिल्कुल बनाना के साथ पपाया जुड़ा हुआ है यहाँ पे, जो कि इसके साथ क्या करता है, निगेटिव रिलेशन मत रखता है, मतलब ये भी क्या रखेगा, निगेटिव रिलेशन, मतलब ये क्या है, बिल्कुल सही हो जाएगा। सम not line है, मतलब क्या है, फॉलो कर रहा है, ठीक है। इनडायरेक्ट वे से ये क्या कर रहा है, एल को फॉलो कर रहा है, मतलब some not, some banana are not lemon बिल्कुल सही है। अभी क्या बोल रहा है, all banana are lemon, banana और लेमन में ऑल दिख रहा है, नहीं, मतलब ये क्या है, बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, some not banana lemon follow कर रहा है और ऑल बनाना लेमन फॉलो नहीं कर रहा, मतलब only first conclusion is follow, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। अब चलते हैं हम हमारे अगले कंक्लूजन की तरफ। क्या बोल रहा है, some lemon are not banana. अब बोल दिया इसमें, एक मिनट, लेमन और बनाना, ठीक है, सम not बोल दिया लेमन और बनाना, ऑल बोल दिया बनाना और लेमन, ठीक है। अब हम इसको चेक करते हैं, सम not lemon और बनाना में लेमन से क्या बनाना का निगेटिव रिलेशन है? नहीं। लेमन के साथ कोई ऐसा जुड़ा है जो बनाना से निगेटिव रिलेशन रखता हो? बिल्कुल नहीं जुड़ा है, तो मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। ये क्या आ गया, गलत आ गया। अब मैंने देखा ऑल बनाना और लेमन है, बनाना और लेमन में ऑल है, नहीं, मतलब ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। मैंने देखा दोनों कंक्लूजन गलत है, मेरा दिमाग दौड़ेगा सम not और ऑल के Either or की तरफ, ठीक है, दोनों कंक्लूजन गलत। मैंने देखा सम not all, यहाँ तक तो फॉलो किया। अब देखा मैंने लेमन और बनाना और बनाना और लेमन है तो करेक्टर सेम, लेकिन क्या है, उसी ऑर्डर पे नहीं लिखा गया है, पहले लेमन उसके बाद बनाना, और इसमें क्या कर दिया, पहले बनाना फिर लेमन, मतलब करेक्टर क्या हो गया, इंटरचेंज हो गया। तो ये फॉलो करेगा क्या, Either or को नहीं फॉलो करेगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, neither first follow nor second follow, मतलब दोनों कंक्लूजन क्या है, गलत है, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। Either or में सिर्फ इतना ही रहता है, ठीक है। आज हमने क्या सीख लिया, अपने ऑप्शन से खेलना सीख लिया, ठीक है। हमने आज अपने ऑप्शन से खेलना सीख लिया है। ये ये तो डायरेक्ट पता चल जाता है, ये भी इसमें दोनों गलत रहते हैं तो इसको भी हमने चेक करना सीख लिया। ये Either or का था, ये Neither nor का था, ठीक है। अब हम अगली क्लास में क्या पढ़ेंगे, हम पॉसिबिलिटी पढ़ेंगे, ठीक है। पॉसिबिलिटी पढ़ेंगे, पॉसिबिलिटी को हम सॉल्व करना सीखेंगे, ठीक है। यहाँ तक का बन जाएगा। मुझे उम्मीद है आप लोग को मैंने जितनी तीन पार्ट हम मैंने आप लोग को पढ़ाया, अगर आप लोगों ने बिल्कुल उसे समझने की कोशिश की है तो आप लोग को वह समझ आया होगा, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है। आज हम अपने सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.